Gautam online study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो फर्स्ट पार्ट हमने कल आपको दिया था गद्यांश एवं पद्यांश से संबंधित, जिस तरह का आपका पैटर्न एग्जाम में देखने को मिल रहा था आपके लैंग्वेज फर्स्ट का, जिन्होंने हिंदी चूज किया था, ठीक है। उसी को देखते हुए हम पार्ट सेकंड आपके लिए लेके आ गए हैं, जिनका भी नेक्स्ट एग्जाम है मैथ और एस एस टी वालों का, सोशल स्टडीज़ वालों का, तो जरूर देखें एक बार। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले आपको हम बता दें MPPariksha SafaltaKiApp के बारे में, जहां आपके लिए सर्वश्रेष्ठ टेस्ट सीरीज द्वारा आप चयन सुनिश्चित कर सकते हैं शिक्षक वर्ग दो की, जिनका भी अभी एग्जाम नहीं हुआ है। सोशल साइंस हो गया, मैथ का रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है, और हिंदी, ठीक है। तो ये अभी टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं, अभी आपके पास समय है जिनका एग्जाम अभी नहीं है। और कूपन कोड हमारा यूज़ करके GAUFGOV40, जिसमें आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही M P S I, M P constable और RRB जूनियर इंजीनियर के भी। चलिए शुरुआत करते हैं अब हम आपके क्वेश्चंस को। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखना है कि गद्यांश को, ठीक है। तो थोड़ा सा पहले हम क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और फिर रीड करेंगे। आप भी हमारे साथ ध्यान से देखिएगा, रीड करिएगा, ठीक है, और फिर समझ के आप सभी को आंसर करना है, ठीक है। क्वेश्चंस का आप देख रहे हैं इस तरह के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। देखिए, एक अध्यापक, यह अध्यापक का काम है कि वह अपने छात्र में चित्त एकाग्र करने का अभ्यास डाले। एकाग्रता ही आत्म साक्षात्कार की कुंजी है, ठीक है। पॉइंट देखते रहिएगा, इसी तरह के क्वेश्चंस आपको पूछने हैं, ठीक है। यह एकाग्रता का उपाय यह है कि छात्र में मैत्री, करुणा, मुदिता और उपेक्षा का भाव उत्पन्न किया जाए और उसे निष्काम कर्म में प्रवृत्त किया जाए। दूसरे के सुख को देखकर सुखी होना मैत्री और दुख देखकर दुखी होना करुणा है, ठीक है। किसी को अच्छा काम करते देखकर प्रसन्न होना और उसका प्रोत्साहन करना मुदिता और दुष्कर्म का विरोध करते हुए अनिष्टकारी से शत्रुता न करना उपेक्षा है। ज्यों-ज्यों यह भाव जागते हैं त्यों-त्यों ईर्ष्या देश की कमी होती है, ठीक है। निष्काम कर्म भी राग द्वेष को नष्ट करता है। ये बातें हंसी खेल नहीं है, परंतु चित्त को उधर फेरना तो होगा ही, सफलता चाहे बहुत धीरे ही प्राप्त हो। इस प्रकार प्रयास भी मनुष्य को ऊपर उठाता है, ठीक है। निष्कामिता की कुंजी यह है कि अपना ख्याल कम और दूसरों का अधिक किया जाए, ठीक है। आरंभ से ही परार्थ साधन, लोक संग्रह और जीव सेवा के भाव उत्पन्न किया जाए। जब कभी मनुष्य से थोड़ी देर के लिए सच्ची सेवा बन पड़ती है तो उसे बड़ा आनंद मिलता है। भूखे को अन्न देते समय, जलते या डूबते को बचाते समय, रोगी की शुश्रूषा करते समय कुछ देर के लिए उसके साथ तन्मयता हो जाती है, ठीक है। मैं पर का भाव तिरोहित हो जाता है, उस समय पर अपने स्व की एक झलक मिल जाती है। मैं तू के कृत्रिम भेदों के परे जो अपना सर्वात्मक शुद्ध स्वरूप है उसका साक्षात्कार हो जाता है। जो अपना सर्वो सर, सर्वात्मक शुद्ध स्वरूप है उसका साक्षात्कार हो जाता है। जो जितने ही बड़े क्षेत्र के साथ तन्मयता प्राप्त कर सकेगा उसको आनंद और स्वरूप दर्शन की उतनी ही उपलब्धि होगी। हमारी सुविधा और चरित्र निर्माण के लिए यह तो नहीं हो सकता कि लोग आए दिन डूबा और जला करें या भूख प्यास से तड़फा करें, परंतु सेवा के अवसरों की कमी भी नहीं होती। सेवा करने में भाव यह ना होना चाहिए कि इसका उपकार कर रहा हूँ, ठीक है।
जरूर देखिएगा इस पॉइंट को, इससे आपको क्वेश्चन देखिएगा आपको मिलेंगे, ठीक है। वरन यह है कि इसकी बड़ी कृपा है जो मेरी तुच्छ सेवा स्वीकार कर रहा है। यह भी याद रहे कि सेवा केवल मनुष्य की नहीं, जीव मात्र की करनी है, ठीक है। पशु पक्षी कीट पतंग के भी सत्व होते हैं, उनका भी आदर करना है, ठीक है। तो देखिए अब चलिए हम क्वेश्चंस देखते हैं, और अगर आपने ध्यान से रीड किया होगा हमारे साथ वीडियो को देख रहा होगा तो आप सभी देखेंगे कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, छात्रों में चित्त एकाग्र करने का अभ्यास डालना किसका कार्य बताया गया है इसमें, अध्यापक का, समाज का, परिवार का, पड़ोसी का, किसका बताया गया है? देखिए छात्रों में जो आपके चित्त एकाग्र करने का जो अभ्यास डालना बताया गया है वह बताया गया आपके अध्यापक, अध्यापक का कार्य बताया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपने राइट आंसर किया होगा अगर आपने ध्यान से देखा होगा। फिर आप देख रहे हैं सेकंड क्वेश्चन भी इसी तरह को आपको फर्स्ट लैंग्वेज में जो थर्टी क्वेश्चंस का होगा इसी तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। आत्म साक्षात्कार की कुंजी क्या है? आलस, एकाग्रता, भावुकता या कोई नहीं, क्या है आत्म साक्षात्कार की कुंजी? तो बिल्कुल आपको ये पॉइंट मिला होगा, आत्म साक्षात्कार की जो कुंजी है आपकी एकाग्रता है, ठीक है, एकाग्रता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सेकंड का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन थर्ड क्या है, दूसरों को दुख दे देकर दुखी होने की भावना को क्या कहते हैं? आपके सहयोग, क्षमता, करुणा क्या कहते हैं? बिल्कुल ये भी आपको पॉइंट मिला होगा, मैंने आपको नोटिस करने के लिए बोला था, ठीक है। दूसरों को दुख देकर जो दुखी होने की भावना को क्या कहते हैं? करुणा कहते हैं, ठीक है, करुणा कहते हैं। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाए। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन फोर। आप देख रहे हैं जो ग्रामर वाला भी पार्ट है इसी में आपके इंक्लूड कर रहा होगा एग्जाम, अगर आपने दिया है पहले जिनका भी आप उनसे एनालिसिस कर लीजिएगा, इसी तरह के आपके क्वेश्चन देखने को मिल रहे होंगे। देखिए क्या है क्वेश्चन फोर, ईर्ष्या देश शब्द का कौन सा समास है आपका? कर्मधारय, दीर्घ समास, अव्ययीभाव समास या द्वंद्व समास। तो कौन सा समास है ईर्ष्या देश में? तो अगर हम इसकी बात करें ईर्ष्या देश में आपका सब कौन सा समास है तो द्वंद्व समास। द्वंद्व समास अगर आप कर रहे हैं इसका तो करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन फाइव, ये भी आपको पॉइंट मिला होगा पैसेज में। शुश्रूषा शब्द का तात्पर्य है क्या? सेवा करना, लड़ाई करना, लालच करना या इनमें से नहीं? क्या तात्पर्य है आपके शुश्रूषा शब्द का? बिल्कुल देखिए शुश्रूषा शब्द का जो तात्पर्य है आपके इसमें सेवा करना, ठीक है, सेवा करना तात्पर्य है। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए प्रस्तुत गद्यांश के आधार पर सेवा करने का भाव कैसा नहीं होना चाहिए? स्वार्थ का, ईर्ष्या का, उपकार का या दया का? ये भी मैंने आपको पॉइंट ध्यान से देखने को बोला था।
बिल्कुल उपकार का। कैसा भाव नहीं होना चाहिए? उपकार का भाव नहीं होना चाहिए किसी की सेवा करने पर, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन सेवन, आनंद। आनंद का पर्यायवाची शब्द है कौन सा है? विषाद, हर्ष, दुख, सभी। कौन सा है आनंद का पर्यायवाची? बिल्कुल आनंद की अगर हम पर्यायवाची करें तो बात करें तो आनंद का क्या है कि एक तरह से खुश, आनंदमय, ठीक है, इसलिए हर्ष हो जाएगा, ठीक है, हर्ष आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, क्योंकि दुख नहीं होगा, विषाद नहीं होगा, इसलिए हर्ष आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखते हैं इस गद्यांश का आपके लास्ट क्वेश्चन है, प्रस्तुत गद्यांश में किसकी सेवा करनी चाहिए बताया गया है। बिल्कुल आप सभी ने देखा होगा लास्ट में जो हमने रीड किया था आपके बताया गया था किसकी सेवा करनी चाहिए, जीव मात्र की या केवल मनुष्य की या केवल पशु की या केवल देवी देवता की। बिल्कुल अगर किसकी सेवा करनी चाहिए, बिल्कुल जीव मात्र की, जीव मात्र की इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेवा करनी चाहिए जीव मात्र की सेवा करनी चाहिए, केवल मनुष्य, पशु, देवी देवता इनकी नहीं, ठीक है। जीव मात्र करेंगे तो उसके अंदर सभी आ जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आज हमने इंक्लूड किया आपके पद्यांश भी इंक्लूड किया है, कल के पार्ट में हमने सिर्फ गद्यांश को किया था, ठीक है। तो आज हम पद्यांश भी करेंगे, इसे भी आप सभी रीड करें हमारे साथ। देखिए चलिए शुरुआत करते हैं, ध्यान से आप सभी पढ़िएगा। क्या है? सच हम नहीं सच तुम नहीं, सच है महज संघर्ष ही, संघर्ष से हटकर जिए तो क्या जिए हम या कि तुम, ठीक है। जो नत हुआ वह मृत हुआ, जो वृंद से झरकर कुसुम, जो लक्ष्य भूल रुका नहीं, जो हार देख झुका नहीं, जिसने प्रणय पाथेय माना जीत उसकी ही रही, सच हम नहीं सच तुम नहीं, ठीक है। बहुत ही अच्छी लाइन है। आप देखिए फिर नेक्स्ट है, ऐसा करो जिससे ना प्राणों में कहीं जड़ता रहे, जो है जहाँ चुपचाप अपने आप से लड़ता रहे, जो भी परिस्थितियाँ मिले कांटे चूहे कलियाँ खिले, हारे नहीं इंसान है संदेश जीवन का यही, सच हम नहीं सच तुम नहीं, ठीक है। ये हमने पद्यांश को रीड किया, बहुत ही आपके ज्ञान की बातें इसमें बताई गई हैं। देखिए कवि ने किसको सच माना है? संघर्ष को, सब्र को, ईश्वर को, मानव को। बिल्कुल कवि ने किसको सच माना है? आपके संघर्ष को, संघर्ष को माना है कवि ने सच। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अगर आपने ध्यान से पढ़ा है तो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कवि के अनुसार जीत किसकी होती है? शक्तिशाली की, प्रणय को पाथेय वालों की, या धनी व्यक्ति की, या अभिमानी व्यक्ति की। तो कवि के अनुसार जो इसमें बताया गया कि जीत किसकी होती है, प्रणय को पाथेय वालों की, ठीक है, प्रणय के पाथेय वालों की। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन सेकंड का, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका, और इसका आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा आप, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, ठीक है। और साथ ही आप सभी शेयर करें, अगर आपको ये हमारे पार्ट पसंद आ रहे हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं एंड वीडियो को शेयर करें, बस इतना सा आपको करना है, ठीक है। फूलों के साथ चलने का तात्पर्य है क्या? खुशबूदार चीज़ों का साथ बगीचे में विचरण करना, जंगल के रास्ते पर, या सुविधा भोगी जीवन। देखिए फूलों के साथ जो चलने का तात्पर्य है आपका क्या है? सुविधा भोगी जीवन, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन फोर, कांटे और कलियां किसकी प्रतीक है? किसके प्रतीक है आपके? सुविधा और आराम के, प्रतिष्ठा और सम्मान के, दुख और सुख के, संपत्ति और सम्मान के। किसके हैं कांटे और कलियां, किसके प्रतीक है? तो अगर हम बात करें कांटे और कलियां किसके प्रतीक है, तो कांटे और कलियां जो आपके हैं दुख और सुख, दुख और सुख के प्रतीक है कांटे और कलियां। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन फोर का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका? क्वेश्चन फाइव, नत व्यक्ति, नत व्यक्ति किसकी तरह मृत हो जाता है? जैसे वृक्ष से गिरकर फल, जैसे वृत्त वृंत से गिरकर कुसुम, जैसे छत से गिरकर मनुष्य, जैसे लक्ष्य से भटका मनुष्य। तो देखिए अभी हमने इसको जो पद्यांश आपका रीड किया था उसमें आपको ये शब्द लाइन जरूर मिली होगी, ठीक है। नत व्यक्ति किसकी तरह मृत हो जाता है आपके? जैसे वृंत से गिरकर कुसुम, जैसे वृंत से गिरकर कुसुम। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, क्वेश्चन फाइव का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन सिक्स, किससे लड़ने की प्रेरणा कवि दे रहे हैं आपके? चुपचाप अपने आप से लड़ने की, सच से लड़ने की, या लक्ष्य से लड़ने की, या पराजय से लड़ने की। तो अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा हमारे साथ तो किससे लड़ने की प्रेरणा कवि दे रहे हैं इसमें? चुपचाप अपने आप से लड़ने की, चुपचाप अपने आप से लड़ने की प्रेरणा कवि दे रहे हैं। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सिक्स का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन सेवन, जीवन का क्या संदेश बताया गया है इसमें? लोगों को संघर्ष की प्रेरणा देनी चाहिए, या संघर्ष से बचना चाहिए, या इंसान को हार नहीं माननी चाहिए, या लक्ष्य को भूल के संघर्ष करना चाहिए। देखिए तो जीवन का इसमें जो संदेश बताया गया है आपके कि इंसान को हार नहीं माननी चाहिए, ठीक है, कभी भी इंसान को हार नहीं मानी माननी चाहिए, क्योंकि लक्ष्य को भूल के संघर्ष करना किसी मतलब का नहीं है, ठीक है। संघर्ष से बचना भी नहीं है, ठीक है, और लोगों को संघर्ष की प्रेरणा देनी चाहिए, ठीक है। तो जीवन को जो इसमें संदेश बताया गया है वह बताया गया आपको इंसान को हार नहीं माननी चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सेवन का। अब हमने गद्यांश और पद्यांश किया, अब हम थोड़ा सा अदर क्वेश्चंस भी इसमें करेंगे, ठीक है। देखिए क्या है, कक्षा आठ में समूह परिचर्चा का सर्वाधिक उचित शीर्षक हो सकता है क्या? गणतंत्र दिवस, अनुशासन का महत्व, भाषा का महत्व, या इंटरनेट की दुनिया में हिंदी। देखिए कक्षा आठ में जो समूह परिचर्चा का सर्वाधिक उचित शीर्षक हो सकता है वह आपका गणतंत्र दिवस, अगर आप किए हैं तो करेक्ट है आप सभी का, गणतंत्र दिवस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन सेकंड है, बच्चा स्वाभाविक रूप से अपने घर और समाज के वातावरण से अर्जित करता है क्या? शब्द, व्याकरण, भाषा, वाक्य। क्या अर्जित करता है बच्चा स्वाभाविक रूप से अपने घर और समाज के वातावरण से? बिल्कुल भाषा, भाषा अर्जित करता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सेकंड का, ठीक है, ऑप्शन सी। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन थर्ड, क्या है? जब अध्यापक कक्षा में छात्रों के समक्ष स्वयं वाचन प्रस्तुत करते हैं तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? अध्यापक वाचन, अनुकरण वाचन, आदर्श वाचन या विशेष वाचन। देखिए जब अध्यापक कोई कक्षा में छात्रों के समझ के लिए, छात्रों के समझ के लिए स्वयं कुछ वाचन प्रस्तुत करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? आदर्श वाचन कहते हैं, ठीक है, आदर्श वाचन। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन फोर, क्या है? उच्च प्राथमिक स्तर पर लेखन कौशल के विकास का कौन सा उद्देश्य सबसे कम महत्वपूर्ण है आपके? प्रसिद्ध लेखकों के लेखन शैली की समीक्षा करना, सृजनात्मक लेखन द्वारा निज शैली का विकास करना या संदर्भानुसार मुहावरे लोकोक्तियों का प्रयोग करते हुए लिखित अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाना या इनमें से नहीं। तो बिल्कुल उच्च प्राथमिक स्तर पर जो लेखन कौशल के विकास का उद्देश्य सबसे कम महत्वपूर्ण है वह आपके है प्रसिद्ध लेखकों के लेखन शैली की समीक्षा करना, ठीक है, लेखन शैली की समीक्षा करना। तो आपका ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन फाइव, अच्छा क्वेश्चन है, क्या है? उपचारात्मक शिक्षण को सफल बनाने के लिए किसका सहारा लिया जाता है आपके? दृश्य श्रव्य साधनों का, शिक्षण विधियों का, अभ्यास कार्य का, किसका लिया जाता है? केवल फर्स्ट या सेकंड या केवल सी या सभी। तो देखिए उपचारात्मक शिक्षण को जो सफल बनाने के लिए आपके सहारा लिया जाता है दृश्य श्रव्य साधनों का, शिक्षण विधियों का, अभ्यास कार्य का, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन फाइव का, ठीक है। फिर देखिए कुछ अन्य क्वेश्चन भी आपके हम ग्रामर से भी लेके आए हैं। देखिए क्या है, किस छंद के पहले और तीसरे चरण में बारह बारह और दूसरे तथा चौथे चरण में सात सात मात्राएं होती हैं? रोला, बरवै, इंद्रवज्रा, सोरठा, किसमें होती हैं आपके? बिल्कुल आप सभी ने अगर ऑप्शन बी का साथ दिया है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन सेवन, प्रस्तुत पंक्ति में छंद है मंगल भवन मंगलहारी हरहुनाथ मन संकट भारी, इसमें कौन सा छंद है आपके? सोरठा, रोला, सवैया, चौपाई, कौन सा छंद है? बिल्कुल चौपाई है आपकी, ये चौपाई है, ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चौपाई है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन है, स्त्री पुरुष में प्रयुक्त समास है, कौन सा समास प्रयुक्त है? अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास, कौन सा समास इसमें प्रयुक्त है आपके? तो स्त्री पुरुष में अगर हम बात करें कौन सा समास प्रयुक्त है तो इसमें आपका द्वंद्व समास, द्वंद्व समास इसमें प्रयुक्त है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अगर आपने किया है तो, ठीक है।
फिर देखिए नेक्स्ट है आपका मनोरथ। मनोरथ का संधि विच्छेद होगा, क्या हो जाएगा? मन प्लस रथ, मन मन प्लस औरत, मनो प्लस रथ या मन प्लस रथ, क्या हो जाएगा? देखिए मनोरथ की अगर हम संधि विच्छेद की बात करें तो अगर आप सभी ने किया है मन प्लस रथ, ठीक है, तो यही आपका होगा मनोरथ का संधि विच्छेद, ठीक है। क्वेश्चन नाइन का आपके ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन टेन है, गिरीश शब्द में कौन सी संधि है आपके? गुण संधि है, यण संधि है, दीर्घ संधि है, वृद्धि संधि है, कौन सी संधि है आपके गिरीश शब्द में? तो गिरीश शब्द में अगर हम बात करें कौन सी संधि है तो इसमें है आपके दीर्घ संधि, ठीक है, दीर्घ संधि है आपके गिरीश शब्द में, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, गिरीश दीर्घ संधि। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन इलेवन, मानव शब्द, मानव शब्द में प्रत्यय है, कौन सा प्रत्यय आपके मानव शब्द में? आ, वा, अव या नव। बिल्कुल आप सभी अगर मानव शब्द में प्रत्यय की बात करें तो अब, अब है मानव शब्द में प्रत्यय, तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन इलेवन का, ठीक है। फिर चलते हैं आगे हम, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? डाकू, डाकू अपने कार्यों के कारण होते हैं, क्या होते हैं? प्रसिद्ध होते हैं, विख्यात होते हैं या सुविख्यात होते हैं या कुख्यात होते हैं, क्या होते हैं? बिल्कुल डाकू जो होते हैं अपने कार्यों के कारण कुख्यात होते हैं, ठीक है, कुख्यात इसमें सही शब्द होगा जो कि इसे सही ढंग से बताता है, ठीक है, डाकू अपने कार्यों के कारण कुख्यात होते हैं, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, क्वेश्चन ट्वेल्व का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टीन, और अब हम लास्ट की ओर चल रहे हैं क्योंकि थर्टी क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपको ये हमारा पार्ट सेकंड भी पसंद आए तो आप कमेंट में ज़रूर बताएँ, और थर्ड पार्ट के बारे में फिर बताएँ कि आपके लिए लाना चाहिए या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टीन, सरकारी कर्मचारी को चाहिए कि उचित विचार से आवेदन करे, उचित अधिकारी से अधिकार से आवेदन करे, एक तरह से प्रकार से आवेदन करे या माध्यम से आवेदन करे। तो देखिए सरकारी कर्मचारी को चाहिए कि वो उचित माध्यम से आवेदन करे, उचित माध्यम से आवेदन करे, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, ऑप्शन डी थर्टीन का आपके राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट आपका फोर्टीन क्वेश्चन है, और नए ढंग से आपका ये क्वेश्चन है, और इस तरह के क्वेश्चन भी आपको देखने को जरूर मिलेंगे। क्या है, निम्न वाक्य में से कौन सा विकल्प गलत है या कोई भी त्रुटि नहीं हो सकती है, दोनों इसमें हो सकता है। जैसे कि आप देख रहे हैं फर्स्ट दिया गया मुसीबत में, सेकंड है आपका धैर्य ही केवल काम आता है, थर्ड है डी है कोई त्रुटि नहीं। तो देखिए मुसीबत में धैर्य ही केवल, धैर्य ही केवल कैसे सही हो सकता है आपका खुद ही सोच सकते हैं आप। धैर्य ही केवल, मुसीबत में धैर्य ही केवल काम आता है, ये आपका गलत हो जाएगा ऑप्शन बी इसमें से, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन फोर्टीन का। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका फिफ्टीन है, इसमें भी आपको यही करना है, गलती बताना है, या तो कोई त्रुटि नहीं होगी या तो गलती होगी किसी आपके ऑप्शन में, ठीक है। तो देखिए क्या है आपका फिफ्टीन क्वेश्चन जो है, निम्न वाक्य में या तो गलती हो सकती है या कोई त्रुटि नहीं हो सकती। जैसा कि आप देख रहे हैं हरीश और शिव कुमार दोनों शांत स्वभाव के हैं, दोनों शांत स्वभाव के हैं, बिल्कुल इसमें कोई भी आपकी गलती नज़र नहीं आ रही है, कोई भी त्रुटि नज़र नहीं आ रही, इसलिए आपका ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसका आपका ऑप्शन सेकंड हो गया। तो ये हमारे थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं आपके पार्ट सेकंड जो हमने किया, आपका जो कॉमन सभी के लिए रहता है ये आपका थर्टी मार्क्स का। तो अगर आपको ये हमारा पार्ट सेकंड पसंद आया तो कमेंट में ज़रूर बताएं एंड लाइक करें वीडियो को, शेयर करें अगर आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे हों, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिल जाए हर तरह की अपडेट की, ठीक है। और जिनका भी सोशल साइंस है आपका, सोशल साइंस की भी हम प्रैक्टिस प्रोवाइड कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट, ठीक है। दो, दो प्रैक्टिस सेट हमने प्रोवाइड किया है आपके फुल मार्क्स का, सिक्सटी क्वेश्चंस का, तो आप ज़रूर देखें, चैनल में आपको मिल जाएगा, ठीक है। एसएसटी पेडोगॉजी भी मिक्स है उसमें, ठीक है, सोशल स्टडीज़ का। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट पार्ट में। आप सभी कमेंट में ज़रूर बताएं अगर आपको ये पार्ट पसंद आया हमारा, ठीक है। Thank you.